तो वोट इस गाउट गाउट क्या है गाउट एक तरीके का आर्थराइटिस है आर्थराइटिस मतलब आपके जॉइंट्स का इंफ्लामेशन जॉइंट्स उसमें इंफ्लेम हो रहे हैं और सूज रहे हैं लाल हो रहे हैं खराब हो रहे हैं गाउट के वज़े से पर यह गाउ होने के वजह से जॉयंट में डीपाज़िट होनाश रहे हैं यू इक ज़ंथ में बाउज से इन्फ्लामीशं करता है आपके जॉइंच में और इंफ्लामीशनग का मतलब आपके साइटोकाइं dragons और ऐसी कोई चीज जो चोट और chronic acute का मतलब acute grout का मतलब जो बहुत ही painful होता है painful condition जिसमें के एक particular joint में जादा दर्द होता है जादा तर इस case में जो joint involved होता है वो है आपका big toe अंगुठा पैर का वो जादा और chronic gout का मतलब है कि ऐसी चीज repeatedly हो रही है repeated episodes of pain बिल्कुल ऐसे वो चीज बार-बार इंफ्लामेशनली लॉंग स्टेंडिंग यूरिक एसिड बढ़ा हुआ है करेक्टेट नहीं है अनकरेक्टेड है ऐसे केस में आपको एक से ज्यादा जॉइंट में दिक्कत हो सकती एक्यूट ज्यादा तर एक जॉइंट और क्रोनिक इसा आज उससे हैं आपकी बौडी या तो यूरिक एस्ईड ही जादा बना रही है वह क्यों बनाएगी कई सारे रीजिशन से अल्कोहुल ज़ादा लेने वालों इसट ज्यादा बनता है हाइर प्रोटीन डाइट लेने वालों ऐसे जादा धाइंट या फिर अगर के जोरुनिट के जो फ्लुइड है जॉइंट का जो साइनोय फ्लुइड है आपने सुना होगा ज्इन में लूब्रीघिकिन फ्लूइट होता है साओनोय फ्लूइट होता है उस साइनिल Android किए अंदर प्रिक्षन कंखने की के प्रिक्शन वाली जगह पे जहां पर फ्रिक्षन नहीं होने चीए कंकर आ जाए गया तो वहां तो फ्रिक्षन होगा दर्द वाँन तो यह रोद गवरम कर आपके जॉईंस अर्म गरम topic वर्थरीटिस गव्टी अर्थरितिस तो पसाद ना रहा है टॉपिक तो लाइक बटन दबा दीजिए और आगे बढ़ते हैं तो एक रीजन नहीं है इस चीज का यूरिक zł बढ़ना गाउट खोणा यह कई बार जेनीटिक भी होता है फैमिली में चला आता है करूचा होज़ा ज्जाध तर यह में आदमियों में चली होटा है विमिन में के जहाधा होता है मीनोपॉज के बाद एक उमर के बाद जब उनका महीना याने बंद हो जाते है और जो लोग दारू पीते हैं उनमें बहुत कॉमन है जिसे जैसे उमर बढ़ती है गाउट कॉमन होता जाता है जादातर और किन लोगों में होगा डाइबिटीज जिसको है किडनी डिजीज जिसको है ओबेसिटी सिकल सेल डिजीज या अनीमिया खून की कमी या फिर ब्लड कैंसर लिूकीमिया जिसको है उनको ये गाउट वाली बिमारी जादा चांसे होते हैं होने के यूरिक आसिड ये चांसे बढ़ सकते हैं देन कुछ ऐसी दमाएं जो यूरिक आसिड बढ़ा सकती है वह हाइड्रो क्लोरो थायजाइड ये एक डायुरेटिक हैं जो ब्लड प्रेशर के लिए कई बार दी जाती है हार्ट डिजीज के लिए दी जाती है किड्नी प्रॉब्लम्स के लिए इन लोगों को जो डायुरेटिक्स लेने हाइड्रो क्लोरो थायजाइड उनको भी यूरिक आसिड लेवल हाई होते हैं तो तेके कई सारे फैक्टर्स हो सकते हैं तो हमें करेक्शन सब जगा करना पड़ेगा लेकिन करेक्शन से पहले अपने अंदर जाग की देखना होगा जादा सबसे कॉमन होता है आपके बड़ी अंगुठे में आपके पैर के बड़े अंगुठा जो और नीम घुटने में हो सकता है यह ज्यादा तर यह थ्रॉबिंग पेन होता है यह चीजों में और जॉइंट में आपके जोड़ होगा वह गरम फील होगा लाल फील होगा कई बार दबाने से दर्द होगा सूले सूजन टेंडर हो सकती है हिलने डुलने से दिक्कत हो सकती है आपको बुखार तक हो सकता है और साथ ही यह एक तरीके का अटैक होता है गाउट अटैक यह कुछ दिन चलता है कुछ दिन तक बहुत दिक्कत होती है और उसके बाद यह थोड़े दिन के बाद ठीक हो जाता है कई बार ठीक हो जाता है और को ऐसा भी होता है कि पहले गाउट अटैक में कोई सिम्टम नहीं आ रहा और दूसरे अटैक में वाकी दिक्कते आ रही है आगे कई बार अटैक 6 महीने 12 महीने के बाद भी आ सकते हैं रमेंबर और जिनको क्रोनिक टृट होता है वसको होता है उसके में जॉइं Today intellectual हो गया है और मसल यह मोशं जो और जो मोशं है उत्म पूर्शली कशक्कतर है आप से उसक्रूराम सब्सक्राइब और बाकी सिम्टम्स बीच बीच में आते रहेंगे हो क्या रहा है आपके जॉइंट में आपके uric iassit deposit हो रहा है यह uric acid आपके skin के नीचे भी deposit हो सकता है skin के नीचे joint के आज थायूइंट के आज पास और आपके elbows आपके fingertips आपके इंजगा पर भी टिर्वशत हो सकता है और इसको क्या कहते हैं इनको कहते हैं तो और टो फट कहते हैं इस जो गाथ्य जो चुटी चुटील है इसको टो स कहते हैं यह टोक capture लाट नाम है निए हो सकते हैं लंब इनको फिर पैश्श को डॉर्डमप में से कई बारक्ली मटेरिल भी निकल शक्ता है जिसमें मैया अगर आप उसमें निकलेगा तो ultimately आपको अगर इस में से कोई भी symptom है को इस्यर्पमें लग रहा है तो आप में आपका चाहिंद ठेस्ट करना ने पड़ेंगे ऐसके ब्लड में यूरीक एसीड चाइड पाया přेंच तैस्ट जात है है ऐसी साइनोवियल बायॉपसी भी की जा सकती है और भी रीजन्स देखने के लिए कि क्या ये वही गाउट है और भी कोई यही आर्थराइटिस है और कोई आर्थराइटिस है और बाकी यूरिक एसिड लेवल ब्लड में अगर आपका साथ या आठ के उपर हो सेवेन एमजी पर डी एल तो वह हाई होता है सेवन यह 6.8 6.9 इतना हाई नहीं है सेवेन के उपर 8 के उपर है तो हाई माना जाता है मगर नौट एवरी वन विता हाई यूरिक एसिड लेवल डेवल डेवल डेवलप्स गाउट यानि अगर आपका साथ है आठ है नौ है दस है ग्यारा है तो जरूरी नहीं है आपको घॉट होगा यहां डरना नहीं है और युरेक ऐसिड हाई है तब जाके हमें अर्थराइटिस के प्रेजंस में हमें जरूर उसको इमपॉर्टेंट ली कम करना पड़ेगा कम करने के लिए treatment treatment में याद रखिए यहां दो तीन चीजों का treatment हो रहा है पहले तो joint में जहां पे सूजन है दर्द है दिक्कत है तो आपको दर्द के लिए anti-inflammatory medication जैसे एंसेट बूफन इंडोमेथासिन आइपूपूफन या दर्द की गोलियां लेनी पड़ेंगी जालू करते समय और बीच बीच में उसको कम रखना है या रेगिलरली नहीं लेना है नहीं तो दर्द बढ़त नहीं तो उसके side effect होंगे कई दफा उसके अलावा दवाई होती है जो कोल्ची सिन करके दवाई होती है जिससे पें स्वेलिंग इंफ्लामेशन रिडियोस होता है और नई स्टिरोइड बेस दवाई भी जाती है अगर बहुत ज्यादा दिक्कत हो रही है तो प्रेडिसलोन इस वेरी एफेक्टिव और इंफ्लामेशन कम करने के लिए लेकिन वह लास्स रिजॉट है कि उसके side effects भी होते हैं पेन थोड़े दिन में चला जाता है बारा घंटे के बाद जैसी ट्रीटमेंट शुरू करें ज्यादा तर केसे में या तो 48 घंटे के बाद चला जाएगा और दूसरे प्रकार की आज की डेट में अगर आपको आपकी गाउट के पेन खतम होने के बाद आगे बना करना और अब पता है तो और फिbst lige आ तो आपको यूरिक असीड कम करने की डवाएं आती है उसमें कहीं प्रकार की दमाएं जैसे के आपकी अऊजो प्यूरी दिया गया है आपके डॉक्टर द्वारा और इसके अलावा आपको कई दवाएं हो सकता है बार-बार दिक्कत हो रही है तो आपको यह सारी दवाओं की जोरोत पड़ सकती है अलग-अलग आपको जॉइंट में किता डैमेज है आपको दर्द कितना हो रहा है आपको टोफा नहीं की किड्नी प्रॉब्लम किड्नी स्टोन तो नहीं है साथ में लेकिन डाइट और लाइफस्टाल चींज तो आप सभी को करने चाहिए जिनको गाउट का रिस्क है ठोड़ा बहुत है न के लिए जाधा खराब है गाउट के लिए तो बियर बन करिए कुछ प्रकार की वाइन्स अच्छी है आप वाइन्स ले सकते हैं रेड़ वाइन इस मोर बेटर तो रेड़ वाइन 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 इस गुड़ वाइन्स आर लिटल-ओके अगर पीना ही आ तो पर ना पी है तो बाकि वेट लूज करना पड़ेगा एक्सराइज डेली करनी पड़ेगी इंपोर्टन और आपको आपका रेड़ मीट रेड़ मीट और जो शुगरी बेवरेजेज जिसमें शक्कर जादा उनका इंटेक कम करना पड़ेगा वो कम खाएं तो शुगर शुगर गुडचीनी शक पूल कर शाहद राइट मिश्री यह सब कम मिठाई कम राइट चाहें में शक्क करवकर कम और उसके बाद में आपका रेड़ मीट मीट चिकन चिकन तो चलो कभी बार खा सकते हैं मीट कम खाना पड़ेगा हफते में एक बार यद दो बार ऐसे खा सकते हफते में रोज-रोज तो उसके अलावा healthy foods आपको खाने हैं जैसे के dairy products, vegetables, fruits, nuts, right, legumes, आपको sugar fruits भी खाएंगे तो less sugar वाले खाएंगे या कम खाएंगे जादा sugar वाले fruits और whole grains खाएंगे उसके अलावा coffee और vitamin C supplements help करते हैं कई लोगों को gout से बचने के लिए coffee and vitamin C, याद रखिए proper treatment से acute attack और uric acid levels काफी हद तक कम हो जाते हैं और 6 mg पर DL के नीचे uric acid level कम हो जाता है तो आप एक normal life जी सकते हैं साथ के उपर दिक्कत होती है 6 is okay, right 6 से नीचे 6 और साथ के बीच में आप lifestyle changes करें However, आपको याद रखना है कि acute से chronic जाते हुए आपको सारी चीजे समझनी जरूरी है information इस तकी यह information है आपके पास याद रखिए अगर यह आप नहीं ठीक करेंगे तो chronic गाउटी आर्थराइटिस होगा, kidney stones हो सकता है, kidney deposit होके chronic kidney failure हो सकता है और high liver uric acid से सबसे जरुआ kidney, kidney के अलावा, uric acid बढ़ने से आपके गाउटी आर्थराइटिस joints और even body skin के अंदर भी problems आ सकती है, remember all these things, अगर आपको डाउट है तो डॉक्टर से जाके अपना चेक अप करा यह prevention के लिए lifestyle changes है, अपने triggers पहचानिए, अगर कोई दवा ले रहे हैं तो डवा के बारे में doctor से बात करिए, regular test कराईए, दुनिया की सबसे बड़ी prevention होई है, साल दो साल में अपने regular check-up कराईए, doctor को दिखाईए, और सबसे बड़ा prevention है, इस video के नीचे का share button दबाईए, subscribe button दबाईए, और bell का इकन दबाईए, और कोई बात नहीं, दबाईए, दबाईए, जहां हमारे channel पर आके दबाईए, thank you so much for watching, I am doctor Parandeet, stay connected, stay healthy.